एयर कंडीशनर सिस्टम में कभी-कभी छोटा सा फॉल्ट होता है, लेकिन काफ़ी कंफ्यूज कर देता है। जैसे कि हमारे एक दोस्त ने एक क्वेश्चन पूछा, आप देख सकते हैं, मैं एच वी ए सी टेक्नीशियन हूँ, मेरे साथ एक सिस्टम है जिसमें जिसमें कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। अब कॉन्टेक्टर के ऊपर पॉइंट होता है जो प्लंजर जैसे दबता है, उसे हम स्क्रू ड्राइवर से जब हम प्रेस करते हैं तो वह चल रहा है, लेकिन जब हम उसे छोड़ देते हैं तो कंप्रेसर वापस से बंद हो जाता है, और जबकि आउटडोर का फ़ैन मोटर पूरा चल रहा है। इसमें क्या फॉल्ट है, क्या रीज़न है, आज कंप्लीट इस वीडियो में हम समझने वाले हैं और सीखने वाले हैं। इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए, चाहे एक टन का हो, दो टन का हो या फिर पाँच टन का, दस टन का डक्टेबल हो, सेम इसी तरह से उसका कनेक्शन किया जाता है। आज जिस तरह से मैं बताऊंगा, आज से आज से सारे कन्फ्यूजन आपके दूर हो जाएंगे कॉन्टेक्टर को लेकर के। सिर्फ मेन वायरिंग में बताऊंगा। अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें, ताकि ऐसे ही नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ। तो हम स्टार्टिंग करते हैं कॉन्टेक्टर से। पहले हम वायरिंग समझ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि इसमें फ़ॉल्ट क्या है। फ़ॉल्ट को तो हम लास्ट में बात करने वाले हैं। पहले हम समझ लेते हैं कि कॉन्टेक्टर की वायरिंग कैसे की जाती है, चाहे वो सिंगल फेस हो या फिर थ्री फेस का डक्टेबल एसी हो। तो उसका जो वायरिंग होता है कनेक्शन, जो सबसे पहले मेन, मेन एमसीबी से निकल करके हमारा डायरेक्ट कॉन्टेक्टर में जाता है, कॉन्टेक्टर से कंप्रेसर में जाता है। इस तरह से वायरिंग की जाती है, जैसे कि आप बैकग्राउंड में इमेज में देख सकते हैं, ठीक उसी तरह से वायरिंग की जाती है। पहले मेन कॉन्टेक्टर में एमसीबी से दिया जाता है, उसके बाद कॉन्टेक्टर से लेकर के कंप्रेसर के टर्मिनल तक उसकी सप्लाई होती है। लेकिन हाँ, यहाँ पर ये समझ लीजिए कि जब हम मेन सप्लाई एमसीबी से निकाल करके कॉन्टेक्टर तक देते हैं, कॉन्टेक्टर के बाद बीच में ब्रेक होता है। ये समझ लीजिए बीच में ब्रेक होता है। ब्रेक कब तक होता है कि जो एमसीबी के ऊपर जो इस तरह से प्लंजर लगा होता है ना, इस तरह से दबाता है जब प्लंजर को, तब उसके बाद सप्लाई पास करता है और कंप्रेसर चलने लगता है, चाहे वो थ्री फेस हो या फिर सिंगल फेस का हो, 220 का करंट हो या फिर 440 वोल्ट का करंट हो, बीच में वो ब्रेक होता है। अब वो कॉन्टेक्टर को स्टार्ट करने के लिए जो प्लंजर होता है ना, ऐसा तो है नहीं कि कोई भी स्क्रू ड्राइवर से बार बार प्रेस करने जाएगा। जब हम हमारे दोस्त ने पूछा है कि जब हम स्क्रू ड्राइवर से उसे प्रेस करते हैं, प्रेस करने के बाद क्या होता है कि चलने लगता है कंप्रेसर, चलने लगता है। उसके बाद जब हम छोड़ देते हैं तो कंप्रेसर बंद हो जाता है, लेकिन फ़ैन मोटर चलता रहता है। तो अब यहाँ पर फॉल्ट धीरे धीरे समझिए कि आखिर इसमें फॉल्ट क्या है। दो फॉल्ट हैं इसमें, दो ही चीज़ आपको चेक करने होते हैं। क्या क्या चेक करना है लास्ट में बताऊंगा, पहले समझ लीजिए कि किस तरह से कॉन्टेक्टर काम कैसे करता है। वायरिंग वायरिंग भी मैं बताऊंगा प्रैक्टिकल। कुछ हमारे दोस्त कह रहे हैं कि बहुत दिन से कि प्रैक्टिकल इस पर वीडियो बनाइए। एक्चुअली क्या है ना कि अभी सीज़न डाउन है, ऑफ सीज़न है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा मिल नहीं पा रहा है अभी काम, तो कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर मैं प्रैक्टिकल वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। जिस दिन मुझे काम मिलेगा उस दिन मैं प्रैक्टिकल वीडियो बनाऊँगा। तो उसमें क्या होता है कि तीन थ्री फेस की सप्लाई कॉन्ट्रैक्टर तक, इनपुट तक, यानी कि line one, line two, line three, L one, L two, L three, तीन सप्लाई यहाँ पर दी जाती है इनपुट। अब उसके दूसरे साइड से क्या होता है, T one, T two, T three, ये तीन सप्लाई आउटपुट होता है। लेकिन जब प्लंजर दबेगा तभी आउटपुट सप्लाई निकालेगा, तब जाकर के कंप्रेसर स्टार्ट होगा, तब तक सप्लाई ब्रेक रहती है L one, L two, L three तक। अगर उसमें सिंगल फेस है तो एल वन, एल टू होता है, न्यूट्रल और लाइन। चाहे जितना भी एयर कंडीशनर हो, अगर जिसमें कॉन्टेक्टर लगे हुए हैं, इसी तरह से उसका कनेक्शन किया जाता है, इसी तरह से सप्लाई दी जाती है। अब उस प्लंजर को हम दबाना कैसे है, ऑटोमेटिक कैसे काम करता है, उसके लिए काम करता है इंडोर का पीसीबी जो होता है, इंडोर का पीसीबी में रिले लगा होता है, आप देख सकते हैं इमेज में, ये रिले होता है कि ऑटोमेटिक काम करता है। जब रूम में कूलिंग कंप्लीट हो जाती है तो रिले कमांड भेजता है और वहाँ पर क्या होता है कि कॉन्टेक्टर की सप्लाई कट जाती है। कॉन्टेक्टर में क्या होता है कि तीन सप्लाई तो दी जाती है रिले से निकाल करके, तो रिले से जो निकलता है 220 का करंट निकलता है। सिर्फ थ्री फेज़ की सप्लाई सिर्फ कंप्रेसर को दी जाती है। जो थ्री फेज़ का कंप्रेसर है, डक्टेबल हो, दस टन का हो या फिर पाँच टन का हो, जितना भी बड़ा सिस्टम हो थ्री फेज़ का, लेकिन सिर्फ कंप्रेसर को थ्री फेज़ की सप्लाई दी जाती है, बाकी टू ट्वेंटी पे करंट पर काम करता है। तो इंडोर की पीसीबी कैसे, अब यहाँ पर समझ लीजिए, धीरे धीरे अब आपके समझ में आएगा फॉल्ट। तो यहाँ पर दो चीज़ आपको चेक करने होते हैं, एक तो आउटडोर का जो कॉन्टेक्टर है, या तो कॉन्टेक्टर ख़राब होगा या तो इंडोर के पीसीबी का रिले ख़राब होगा, यही दो चीज़ ख़राब हो सकते हैं और कुछ भी ख़राब नहीं होगा। तो इसे चेक कैसे करना, फाइंड कैसे करना, ये भी समझ लीजिए। आखिर दो चीज़ तो हमने बता दिया, लेकिन अब इन दोनों में से फाइंड करना है कि इन दोनों में से क्या ख़राब है। तो सबसे पहले कि क्या करना है कि हमें क्लैम्प मीटर लेना है और क्लैम्प मीटर से हमें आउटडोर के पास या फिर इंडोर के पास भी कहीं से भी आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पर एक न्यूट्रल पर और एक 220 पर सेट करके और वहाँ पर क्या करेंगे, चेक करेंगे 220 का करंट कि जो कमांड लाइन जो निकाल रहा है इनपुट, जो आउटपुट निकाल रहा है रिले से जो निकल रहा है आउटपुट, वहाँ पर आउटडोर के पास कमांड लाइन पहुँच रहा है कि नहीं, कमांड जो होता है ना 220 का करंट वहाँ पर पहुँच रहा है कि नहीं। अगर नहीं पहुँच रहा है तो या तो बीच में कहीं ब्रेक है जो वायरिंग है, या तो इंडोर का जो पीसीबी है ना उसका रिले ख़राब है। ये तो हो गया। अगर आउटपुट सप्लाई निकाल रहा है कमांड लाइन 220 का करंट कम, जो आउटडोर का आप देख सकते हैं इस तरह से, उसमें जो लिखा होता है वी सी एफ, यानी कि four way reversing valve, fan motor, outdoor fan motor और कंप्रेसर कमांड, ये तीन वायर निकलते हैं, इंडोर से निकल करके जाते हैं। तो आप वहाँ पर चेक करेंगे, अगर सप्लाई मिल रही है वहाँ पर, तब आपको चेक करना है कि कॉन्टेक्टर हमारा सही है कि नहीं।
क्योंकि कॉन्टेक्टर में भी क्या होता है, कभी-कभी उसका कॉइल काम करता है, कभी नहीं करता है, कॉइल ख़राब हो जाता है, तो ऑटोमेटिक प्लंजर नीचे नहीं दबा। कॉइल काम कैसे करता है, उसमें 220 का करंट जो ही पहुंचता है कॉन्टेक्टर में, जो ही कॉन्टेक्टर में पहुंचता है 220 का करंट, उसके बाद क्या होता है कि वो मैग्नेट बनाता है, जो उसमें कॉपर के वाइंडिंग होते हैं ना, वो मैग्नेट बनाता है और मैग्नेट बना करके वो अपनी तरफ खींच लेता है। इस तरह से खींचता है तो अब यहाँ से जो सप्लाई रुकी रहती है तुरंत आउटपुट सप्लाई दे देता है, उसके बाद कंप्रेसर चलने लगता है। इस तरह से कॉइल काम करता है। अगर कॉइल ख़राब होगा तो प्लंजर वो नीचे नहीं खी, वो मैग्नेट नहीं बना पाएगा, नीचे नहीं खींचेगा, तो, तो समझ लीजिए कि कंप्रेसर नहीं स्टार्ट होगा और स्क्रू ड्राइवर से दबाने पर चल रहे हैं। तो आपको इस तरह से चेक करना है, या तो आउटडोर का जो कॉन्टेक्टर है कॉन्टेक्टर ख़राब होगा, या तो इंडोर का पीसीबी का रिले ख़राब होगा। बस आसानी से आप चेक कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितने भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। और अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारी फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगली वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।